हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad jharkhand classes में। कुछ व्यस्तता आ गई थी, इसके वजह से क्लास नहीं ले पाए, व्यस्त हो गए थे, तो इसके लिए क्षमा। अब देखिए, चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं, जो कि nagpuri kavi का mcq, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, क्या है, इम्पॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान से देखेंगे। जो mcq है किसका है, nagpuri kavi का, nagpuri kavi का mcq है। सो ध्यान से देखते रहिएगा और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ज़रूर, वीडियो अच्छा लगे तो। चलिए स्टार्ट करते हैं कि नागपुरी जगत के प्रथम ज्ञात कवि कौन है कई। नागपुरी, नागपुरी जगत के प्रथम ज्ञात कवि कौन है कई? हनुमान सिंह, रघुनाथ निरपति, दोनों या फिर कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा क्या चीज़, बी, रघुनाथ निरपति। ठीक है, चलिए ऑप्शन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो चलते हैं कि नागपुरी के प्रथम कवि रघुनाथ निरपति कर समय काल का है। जो नागपुरी के प्रथम कवि रघुनाथ निरपति हैं, उनका समय काल क्या था? 1626 से 1668, 1650 से 1684 या फिर 1728 से 1780 या कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा टू का ए, 1626 से 1668 तक रघुनाथ निरपति का समयकाल था। ये क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जा चुके हैं, इसको भी वी आई कीजिएगा। रघुनाथ निरपति नागवंशी के कैवा राजा थे, कैवा महाराजा आए, कैवा महाराजा थे? तो अड़तालीसवां, पचासवां, सैंतालीसवां या फिर कोई नहीं। तो ये थे पचासवां राजा थे, रघुनाथ निरपति नागवंशी के पचासवां राजा थे। ठीक है, option number B. Question number चार, रघुनाथ निरपति के भक्ति और रचना में केकर जिक्र मिलल आहे? रघुनाथ निरपति के भक्ति और रचना में केकर जिक्र मिलल आहे? बरजूराम, कबीरदास, चैतन्य महाप्रभु या फिर सभी। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे कि रघुनाथ निरपति के भक्ति और रचना में चैतन्य महाप्रभु का जिक्र हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। रघुनाथ निरपति के रचल गीत में केकर प्रभाव सबसे बगरा मिलेला, सबसे ज़्यादा मिलता है? गुजराती, बंगला, दोनों, कोई नहीं। तो कौन है? तो ये कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, बंगला राग का सबसे ज़्यादा प्रभाव है यहाँ।
देवल में से नागपुरी कर पहिल कहानीकार है कहीं? नागपुरी कर पहिल कहानीकार कौन है कहीं? धनीराम बख्शी, विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, प्रफुल्ल कुमार राय या फिर बरजूराम। कौन हो जाएंगे? Option number A Dhaniram Bakshi. यानी कि नागपुरी कर पहिल कहानीकार कौन है कहीं? देवल में से नागपुरी कर पहिल कहानीकार, कहानीकार है यानी कहानीकार धनीराम बख्शी हुए। क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्वेश्चंस को एकदम ध्यान से देखते रहेंगे, ठीक है। नागपुरी कर पहिल नाटककार के है कहीं? पहिल नाटककार यहाँ बोला है, पहिल नाटककार क्या बोला गया है कि पहिल नाटककार, ठीक है, पहिल नाटककार बोला गया है, ठीक ना। विष्णु दत्त साहू, ठाकुर प्रसाद, सुशील कुमार लाल या फिर कोई नहीं। क्या हो जाएंगे? Option number B Sushil Kumar Lal, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 2016 में प्रफुल्ल कुमार राय सम्मान कौन नागपुरी साहित्यकार के देल जाए है? मतलब कि 2016 में प्रफुल्ल कुमार राय सम्मान, ये एक सम्मान है जो नागपुरी साहित्यकार के दिया जाता है। ये किसको मिला 2016 में प्रफुल्ल कुमार राय सम्मान? तो किसको मिला? भुवनेश्वर अनुज को, महंत घासी को, बरजूराम या फिर कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए यानी भुवनेश्वर अनुज को 2016 में प्रफुल्ल कुमार राय सम्मान नागपुरी साहित्य का मिला था। नागपुरी भाषा परिषद में परिषद कौन नागपुरी विद्वान के 2016 में पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी सम्मान दे हैं? नागपुरी भाषा परिषद कौन नागपुरी विद्वान के, अब की देखो ऊपर तो प्रफुल्ल कुमार राय सम्मान था, अब नीचे क्वेश्चंस बोल रहा है कि पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी सम्मान किसको मिला 2016 में ही, जो कि नागपुरी भाषा परिषद ने दिया है, कौन से नागपुरी विद्वान को दिया है? चलिए देखते हैं। महंत घासीराम, पंडित मृत्युंजयनाथ शर्मा या फिर दोनों या कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पंडित मृत्युंजय नाथ शर्मा, ठीक है। नागपुरी नेक्स्ट क्वेश्चन 10 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सभी क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जा रहे हैं। नागपुरी जगत के दूसरा ज्ञात कवि कौन है कई? ये क्वेश्चंस 2-3 बार पूछे जा चुके हैं, इसको VVI कर देंगे, ठीक है। और क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, सुनेंगे और जो भी नहीं आए उसको नोट्स करेंगे। नागपुरी जगत के दूसरा ज्ञात कवि कौन है कई? नागपुरी जगत के दूसरा ज्ञात कवि कौन है कई? जय गोविंद मिश्र, हनुमान सिंह, कंचन, कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि दूसरा ज्ञात कवि जो नागपुरी के हैं वो है हनुमान सिंह। कौन है? हनुमान सिंह, ठीक है। नहन कौन कवि का उपनाम है के?
नहन कौन कवि कर उपनाम है के? दीर्घपाल राम देवधरिया, चुन्नी राम दुबे, उपेंद्र पाल या फिर कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उपेंद्र पाल का ही उपनाम है उपेंद्र पाल नहन। प्रफुल्ल कुमार राय कर जयंती कौन महीना में मनाल जाइला? अंग्रेजी महीना में। कौन अंग्रेजी महीना में मनाल जाइला? अप्रैल, मार्च, फरवरी, दिसंबर। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, फेब में मनाया जाता है प्रफुल्ल कुमार राय जयंती। नागपुरी के दूसरा ज्ञात कवि हनुमान सिंह कर जन्म कहाँ होई रहे? जो दूसरा ज्ञात कवि है नागपुरी के कौन है? पहले तो हम बता चुके हैं कि हनुमान सिंह है भाई, लेकिन इनका जन्म कहाँ हुआ था? अब आपसे पूछ सकता है कि मान ले कहाँ हुआ था, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछता है कि कौन गांव में हुआ था, ठीक है, और कौन गांव में हुआ था तो और कब हुआ था हनुमान सिंह का जन्म। तो ये तीनों क्वेश्चंस वाइज बताए हैं। चलिए कि नागपुरी कर दूसरा ज्ञात कवि हनुमान सिंह का जन्म कहाँ हो रहे? घघरा, सिमडेगा, लेस्लीगंज, रांची। तो ये है आपका तेरह का ए, यानी कि घघरा, ठीक है, घघरा गुमला में इनका जन्म हुआ था हनुमान सिंह कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन, हनुमान सिंह का जन्म कौन गांव में हुआ था? हनुमान सिंह का जन्म कौन गांव में हुआ था? भलमंडा, भकासी, चपका या फिर नावाडी। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा चौदह का सी, चपका में हनुमान सिंह का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। हनुमान सिंह कर रचल रचना में सीता स्वयंवर में कौन गीत में रचल आहे? जो हनुमान सिंह रचे हैं सीता स्वयंवर, ये तो बात पता होना चाहिए आप लोग को, लेकिन ये कौन गीत में रचे हैं? बंगला, फगुआ, झूमर या फिर कोई नहीं। कौन गीत में रचा हुआ है Sita Swayamvar? Option number B, Phagua गीत। nagpuri kavi हनुमान सिंह द्वारा सीता स्वयंवर कौन ईस्वी में लिखा गया है? अठारह सौ नब्बे, सत्रह सौ नब्बे, सोलह सौ अस्सी या फिर सत्रह सौ पैंसठ। निम्न में से कौन है? तो ऑप्शन नंबर बी, सत्रह सौ नब्बे में सीता स्वयंवर लिखे हैं। और वो कौन सा राग में लिखे हैं? तो ये <clears throat> जो है फगुआ राग में सीता स्वयंवर में चर्चा हुआ है, ठीक है। कोशिला विवाह, मैनाखंड, जरले गीत केकर रचना आहे? बरजूराम, महंत घासी, हनुमान सिंह, कोई नहीं। तो क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर सी, हनुमान सिंह कर। डॉक्टर केसरी के अनुसार हनुमान सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? किसके अनुसार? हनुमान सिंह का जन्म तो घाघरा गुमला में हुआ था, लेकिन केसरी के अनुसार, ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, पूछा हुआ क्वेश्चंस हम आपको ये बता रहे हैं, ठीक है।
ये कि केसरी के अनुसार हनुमान सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? निजमा खरका, कोराम्बे, खुखरा, सभी। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सभी। नागपुरी कर तीसरा ज्ञात कवि आहे। नागपुरी के तीसरा ज्ञात कवि कौन है? आपको मालूम होना चाहिए कौन है। कंचन, बरजूराम, <coughs> जय गोविंद मिश्र या फिर महंत घासी। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बरजू राम। ठीक है, Barju Ram, option number B. Next question की ओर चलते हैं। बरजू राम कर पुराना नाम आहे। बरजू राम कर पुराना नाम क्या था? बरजू राम मिश्रा, बरजू राम पाठक, दोनों या फिर कोई नहीं। बरजू राम कर रचना काल, तो इसमें कौन हो जाएंगे? बरजू, बरजू राम का पुराना नाम क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी बरजूराम पाठक होगा। बरजूराम का रचना काल रहे उन्नीस सोलह सौ छब्बीस से सोलह सौ अड़सठ, अठारह सौ से अठारह सौ पचास, सत्रह सौ पैंसठ से अठारह सौ। तो क्या है ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ से अठारह सौ पचास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। निम्न में से कौन कवि महामाया मंदिर हापा मुनि कर पुजारी रहे थे? देखिए एकदम मस्त क्वेश्चन है, एकदम वी वी आई क्वेश्चन है, इसको नोट कर लेंगे कि निम्न में से कौन कवि जो है महामाया मंदिर हापा मुनि का पुजारी रहे थे। पहला ए है option Thakur Prasad, B Barjuram, C Hanuman Singh या फिर डी कंचन। कौन होंगे ऑप्शन में? तो बी बरजूराम। ठीक है, बरजूराम कर निवास स्थल कहाँ है? बरजूराम कर निवास स्थल कहाँ है? Option number A Ghaghara Gumla, Daltonganj, Simdega या फिर कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए घघरा गुमला। केकर शोध से बरजू राम का भाषा सहित गति गतिविधि का परिचय मिला? देखिए ये क्वेश्चंस क्या पूछना चाह रहा है, आप इस पे ध्यान दीजिए। केकर शोध से मतलब कौन शोध किए हैं जो बरजू राम का भाषा साहित्य गतिविधि का परिचय मिला है उससे? नहन, डॉक्टर केसरी, दोनों या फिर कोई नहीं। ठीक है, तो कौन हो जाएगा? तो ये ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। ठीक है, चलिए, लड़का खंड गीत कौन विद्रोह पर आधारित है? लड़का खंड गीत कौन विद्रोह पर आधारित है? इसको स्टार मार्क दीजिएगा।
उन्नीस सौ अठारह सौ इकतीस से बत्तीस कोल विद्रोह, संथाल विद्रोह, टाना भगत या फिर कोई नहीं। तो कौन हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर ए, कोल विद्रोह पर आधारित है लड़का खंड गीत। कंचन कौन कवि कर नाम है के? कंचन कौन कवि कर नाम है के? नाव मतलब होता है नाम, नाव मतलब क्या होता है नागपुरी में? नाम, ठीक है। हनुमान सिंह, चुन्नी राम दुबे, जय गोविंद मिश्र या फिर कोई नहीं। तो ये ऑप्शन नंबर हो जाएंगे 26 का बी। चुन्नी राम दुबे यानी कंचन का जन्म कहाँ हुआ था? ये सब बहुत वीवीआई क्वेश्चंस है, सभी वीवीआई क्वेश्चंस है। कवि के कुछ पॉइंट्स, कुछ क्वेश्चंस और हम लाएंगे, ठीक है। तो लेकिन ये जो है ये बहुत ही है, I think 70 से 72 क्वेश्चंस है बने हैं, और प्रयास करेंगे कि कवि से और रिलेटेड क्वेश्चंस बने, लेकिन आप लोग चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चुनीराम दुबे कर जन्म यानी कंचन कर जन्म कहाँ हुआ था? बड़का डी, बड़का डी गुमला, सिमडेगा या फिर बी घाघरा या डी ए और बी। क्या होगा इन दोनों में से? तो डी यानी कि ए और बी दोनों होगा, बड़का डी गुमला और सिमडेगा। चुनीराम दुबे का जन्म कौन ईस्वी में हुआ था? फिर से एक बार क्वेश्चंस को देखते हैं। चुनीराम दुबे का जन्म कौन से ईस्वी में हुआ? बासठ, अठारह सौ बासठ में, अठारह सौ चौवालीस में, सत्रह सौ अस्सी या फिर उन्नीस सौ बीस में। यानी चुन्नीराम दुबे का जन्म कौन ईस्वी में हुआ था? तो ये अठारह सौ बासठ में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगर क्वेश्चंस अच्छा लगे तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। जय गोविंद मिश्र कर जन्म कब हुआ था? जय गोविंद मिश्र कर जन्म कब हुआ था? तो उन्नीस सौ अठारह सौ ईस्वी में, सत्रह सौ बासठ या फिर कोई नहीं। जय गोविंद मिश्र का कब जन्म हुआ? ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ ईस्वी में जन्म हुआ था इनका। कृष्ण लीला से संबंधित गीत ज़्यादा किस कवि की रचना में मिलता है? कंचन में। फिर से हम बता रहे हैं, कृष्ण लीला से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, कृष्ण लीला से संबंधित गीत ज़्यादा किस कवि के रचना में मिलता है? कंचन, हनुमान सिंह, ठाकुर प्रसाद, जय गोविंद मिश्र। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाते हैं जय गोविंद मिश्र, ठीक है। महंत घासी का जन्म कहाँ हुआ था? महंत घासी का जन्म कहाँ हुआ था? A Ranchi, B Palamu, C Hazaribagh या फिर कहीं नहीं, कोई नहीं ऑप्शंस में से। तो ये हो जाएंगे Ranchi, option number A, Mahant Ghasi का जन्म रांची में हुआ था।
महंत घासी का जन्म कहाँ हुआ था? रांची में हुआ था। महंत घासी का जन्म कौन गांव में हुआ था? बहुत बार क्वेश्चंस पूछा जा चुका है। तो महंत घासी राम का जो जन्म है कौन से गांव में हुआ था, देखते हैं। देखिए तो महंत घासी का जन्म कौन गांव में? बंझिला मांडर, बंझिला मांडर, हापामुनि, दोनों या फिर कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बंझिला मांडर में हुआ था। ठीक है। कृष्ण भक्त कवि निम्न में से कौन है के? कृष्ण भक्त कवि के नाम से बीबीआई क्वेश्चन ये है, ठीक ना। कृष्ण भक्त कवि निम्न में से कौन है के? ठाकुर प्रसाद, जय गोविंद मिश्र, कंचन या फिर सभी। तो 33 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठाकुर प्रसाद। क्या हो जाएंगे? ठाकुर प्रसाद। कृष्ण भक्त कवि किसको बोला जाता है? ठाकुर प्रसाद को। ठाकुर प्रसाद ठाकुर कृष्ण जी को बोला ही जाता है, आपको मालूम होना चाहिए। ठाकुर प्रसाद का रचना काल आए, मतलब रचना काल उनका कब से कब तक था, ठीक है, वो बताया इसमें बताया जाएगा। ठीक है, 1850 से 1900 तक, 1750 से 1810 तक, 1900 ईस्वी से 1980 तक या फिर डी कोई नहीं। ठाकुर प्रसाद का रचना काल जो रहा था ऑप्शन नंबर ए 1850 से 1900 ईस्वी तक रहा था। ठाकुर प्रसाद का जन्म कहाँ होई रहे? ठाकुर प्रसाद का जन्म कहाँ होई रहे, कहाँ हुआ था? मदनपुर रांची, बी कांके, सी दोनों या फिर डी कोई नहीं। तो सी दोनों होगा, यानी कि मदनपुर रांची कांके में हुआ था ठाकुर प्रसाद का जन्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हैप्पीली से चलते हैं और हम लोग वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करेंगे, ठीक है। एकदम ध्यान से देखेंगे वीडियो को, बहुत ही ज़्यादा अच्छा और बेहद सीजीएल में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। आपकी सीजीएल को छोड़ना नहीं है। और स्थगित हुआ है बट आप लोग एनर्जी को डाउन मत कीजिएगा, पढ़ते रहिए, ठीक है। निम्न में से कौन nagpuri kavi जगतपाल सिंह के दीवान थे? कंचन, मृत्युंजयनाथ शर्मा, ठाकुर प्रसाद या फिर कोई नहीं। तो ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे ठाकुर प्रसाद। नाग, nagpuri kavi ठाकुर प्रसाद नागपुरी कृष्ण लीला में कितने गीत लिखे? कृष्ण लीला में कितने गीत मिले हैं? 35, 33, 30, 38। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 30। ठाकुर प्रसाद के काव्य का मूल स्वर क्या है? ठाकुर प्रसाद के काव्य का मूल स्वर क्या है?
जो ठाकुर प्रसाद लिखे हैं क्या है उसका मूल स्वर? कृष्ण भक्ति, राम भक्ति, दोनों, कोई नहीं। अर्थ इसका हो जाएगा A, option number A, Krishna भक्ति। ठीक है। nagpuri kavi दीर्घपाल राम देवधरिया का जन्म कौन ईस्वी में हुआ? nagpuri kavi दीर्घपाल राम देवघरिया का जन्म कौन ईस्वी में हुआ? अठारह सौ चौरासी, अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ पचासी, अठारह सौ नवासी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सी हो जाएगा अठारह सौ पचासी। ठीक है। दीर्घपाल राम देवधरिया का जन्म स्थान कहाँ है या फिर कहाँ है? ठीक है, कहाँ छूट गया? चपकी, चकला, सहजीना, नावाडी। तो इसमें से दीर्घपाल राम देवघरिया का जो है जन्म कब हुआ? तो कहाँ? सहजीना, सहजीना में। ठीक है। nagpuri kavi मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? रातू, बिजौलिया, घाघरा गुमला, डुमरडी गुमला या फिर डी कोई नहीं। ऑप्शन नंबर 41 का हो जाएगा ए, रातू बिजौलिया। ठीक है। मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म कब हुआ था? मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म कब हुआ था? तेरह जुलाई उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को, आठ फरवरी उन्नीस सौ बत्तीस को, सत्रह जुलाई उन्नीस सौ तीस ईस्वी को और लास्टली डी सात जुलाई उन्नीस सौ पच्चीस को। यानी इसमें से कब हुआ था मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म? तो ये हुआ था तेरह जुलाई उन्नीस सौ बाईस में, तेरह जुलाई उन्नीस सौ बाईस, तेरह जुलाई उन्नीस सौ बाईस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कौन से nagpuri kavi को कवि रत्न की उपाधि मिली है? यार साला एकदम मस्त, देखिए बहुत ही झकास क्वेश्चंस है, एकदम गर्दा क्वेश्चंस अभी हम लोग को मिला है। फाड़ू, ठीक है, पलामू में बोलते हैं, अरे बाप रे, अरे साला बहुत फैंटास्टिक क्वेश्चंस मिला है, ऐसे बोला जाता है, ठीक ना। तो चलिए ये ना बी वी आई क्वेश्चंस है, एकदम लिख कर नोट कर लीजिए। nagpuri kavi को कवि रत्न की उपाधि किसको मिली है? मृत्युंजय नाथ शर्मा, शारदा प्रसाद शर्मा, घासीराम या धनीराम बख्शी। ठीक है, तो इसमें से क्या मिला है देखिए, 43 का बी होगा, यानी शारदा प्रसाद शर्मा को कवि रत्न की उपाधि मिली है, शारदा प्रसाद शर्मा। ठीक है, शारदा प्रसाद शर्मा को कवि रत्न की उपाधि किससे मिली है? तो विक्रमशिला विद्यापति से। ठीक है, ये तो नागपुरी कर विदापति के के कहल जाइला? शारदा प्रसाद शर्मा, घासीराम, धनीराम बख्शी या फिर कोई नहीं। क्या हो जाएगा? Option number B Dhaniram. Nagpuri kavi Dhaniram Bakshi कर जन्म कौन ईस्वी में हुआ था? 1860 में, 1859 में, 1759 में या फिर 1762 में। तो कब हुआ था? ऑप्शन नंबर बी 1859 में। ठीक है, 1859 में धनीराम बख्शी कर जन्म हुआ था, सॉरी घासी राम कर जन्म हुआ था। घासी राम कर जन्म कौन गांव में हुआ था? करकट चोटिया, हापामुनि, डुमरडी, सहजीना। कौन होंगे? तो 47 का ए करकट चोटिया में घासी राम का जन्म हुआ था। nagpuri kavi घासी राम कर आजीविका क्या था? शिक्षक थे, डाक विभाग में काम करते थे या फिर दोनों या कोई नहीं। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोनों। ठीक है, नागपुरी कर भारतेंदु हरिश्चंद्र के के कहल जाला? जियो एकदम मस्त क्वेश्चंस देखिए, स्टार क्वेश्चंस है, स्टार क्वेश्चन है कि नागपुरी कर भारतेंदु हरिश्चंद्र के के कहल जाइला। तो किसको कहा जाता है नागपुरी का भारतेंदु हरिश्चंद्र? ठीक है, तो ये किसको कहा जाता है? धनीराम बख्शी, घासीराम, मृत्युंजय नाथ शर्मा या फिर Sharda Prasad. Option number A हो जाएगा धनीराम बख्शी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। धनीराम बख्शी कर जन्म, nagpuri kavi धनीराम बख्शी कर जन्म कब हुआ था? 13 जुलाई 1922, 14 जनवरी 1896, 16 जुलाई 1896 या फिर 18 जनवरी 1896। यानी कब हुआ था? तो ऑप्शन नंबर इसमें बी हो जाएगा 14 जनवरी 1896 को इनका जन्म हुआ था। धनीराम बख्शी कर पिता का क्या नाम था? सुखलाल, सुखनाथ बख्शी, अनिल बख्शी, सुनील राम बख्शी, प्रणव दास बख्शी। इसमें से कौन नाम था? धनीराम बख्शी कर पिता का नाम क्या था? तो ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सुखनाथ बख्शी। कौन कवि, कौन nagpuri kavi ऑफिस हितैषी कार्यालय में काम कर रहे? मतलब हितैषी कार्यालय में कौन nagpuri kavi काम किए हैं निम्न में से? क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा है। धनीराम बख्शी फर्स्ट, सेकंड जगनिवास तिवारी, तीसरा शारदा प्रसाद, देखिए यहाँ सी होगा, ऑप्शन थोड़ा सा गलत हो गया है, ठीक है, और डी कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, धनीराम बख्शी हितैषी कार्यालय में काम किए थे। जगनिवास तिवारी कर जन्म कब हुआ था? जगनिवास तिवारी कर जन्म कब हुआ था? अड़तीस, उन्नीस सौ अड़तीस में, उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ सैंतीस या फिर 1890। निम्न में से कब हुआ था? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 1937 में जगनिवास तिवारी कर जन्म हुआ था। धनीराम बख्शी कर जन्म कौन जिला में हुआ था? धनीराम बख्शी कर जन्म कौन जिला, जिला का बात हो रहा है यहाँ, कौन जिला में हुआ था? क्वेश्चन से सब बहुत बार रिपीट किया जा चुका है, ठीक है। तो लेकिन जो भी क्वेश्चंस बनाया गया है सब बुक से बनाए गए हैं, ओके। अब बताते हैं कि सिमडेगा, गुमला, चाईबासा या फिर कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा चाईबासा। जगनिवास तिवारी कर जन्म स्थान कहाँ है? जगनिवास तिवारी कर जन्म स्थान कहाँ है? बोड़िया, हापामुनी, चोटिया रांची या फिर सहजीना। तो ऑप्शन नंबर ए है बोड़िया रांची, यानी जगनिवास तिवारी कर जन्म स्थान बोड़िया रांची है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। रस तरंगिणी में कितना नागपुरी गीत कर, कितना नागपुरी गीत कर संकलन है? एक बार फिर से क्वेश्चंस, रस तरंगिणी में कितना नागपुरी गीत कर संकलन आहे? ए तीन सौ, बी छः सौ, आठ सौ, नौ सौ। तो कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर इसमें बी होगा छः सौ, ठीक है। छः सौ नागपुरी गीत कर संकलन आए रस तरंगिणी में। पीटर, देखिए ये क्वेश्चन है जो स्टार मार्क दीजिए, आंख बंद करके स्टार मार्क दीजिए, खोल कर नहीं, तभी आप पर स्टार लगने वाले हैं, ठीक है। पीटर शांति नौरंगी कर जन्म कब हुआ था? पीटर शांति नौरंगी कर जन्म कब हुआ था? तीस दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे को, सत्रह जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर, तेरह जुलाई उन्नीस सौ तेईस ईस्वी, आठ फरवरी उन्नीस सौ बत्तीस, यानी कि कब हुआ था? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तीस दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो अट्ठावन क्वेश्चन है नंबर, ठीक है। चलिए, वीरेंद्र कुमार महतो का जन्म कब हुआ था? देखिए एकदम वीवीआई प्रश्न है, वीवीआई लिखिए प्रश्न। जो भी आपको जहाँ भी कंफ्यूजन हो आप कमेंट में कमेंट जरूर करें। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो कमेंट जरूर करके बहुत अच्छा है, नहीं तो आपका मर्जी, लेकिन चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर तो ज़रूर करें, वैसे साहस मिलता है ताकि वीडियो और बना सके, ठीक है। वीरेंद्र कुमार महतो का जन्म कब हुआ था? तो सत्रह जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर, आठ फरवरी उन्नीस सौ बत्तीस, तीस दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे या फिर कोई नहीं। तो कब इनका जन्म हुआ था? Option number D. अब ये मत देखिएगा डी पहले यहाँ है, ठीक ना, तो इस पर सी जैसे तैसे है, तो सत्रह जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को ऑप्शन नंबर डी, सत्रह जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को वीरेंद्र कुमार महतो का जन्म हुआ था। अब चलते हैं कि nagpuri kavi प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कब हुआ था? nagpuri kavi प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कब हुआ था? फिर से एक बार क्वेश्चन, nagpuri kavi प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कब हुआ था? सत्रह जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को, ये कट है, आठ फरवरी उन्नीस सौ बत्तीस को, तीस दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे को या फिर तेरह जुलाई उन्नीस सौ बाईस ईस्वी। तो क्वेश्चंस क्या है, आपको मालूम हुआ है कि प्रफुल्ल कुमार राय का जन्म कब हुआ है? तो आठ फरवरी उन्नीस सौ बत्तीस को नोट करके लिख लीजिएगा। पीटर शांति नौरंगी का जन्म कहाँ हुआ है? पाटपुर, घाघरा गुमला, सहजीना, चोटिया रांची, निम्न में से कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पाटपुर। पीटर शांति नौरंगी का जन्म स्थान कहाँ है? पाटपुर। पीटर पाटपुर, पीटर पाटपुर, ठीक है, याद कर लीजिए। बेलवा दाग खूंटी से कौन nagpuri kavi विद्वान कर संबंध आहे? फिर से बेलवा दाग खूंटी से कौन nagpuri kavi विद्वान कर संबंध आहे? वीरेंद्र कुमार महतो, गिरिधारी राम गोंझू, पीटर शांति नौरंगी या फिर डी जगनिवास तिवारी। क्या है, क्या है? तो ऑप्शन नंबर बी गिरिधारी राम गोंझू, यानी बेलवा दाग खूंटी से गिरिधारी राम कर संबंध आहे। ठीक है। डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी कर संबंध कौन भाषा और साहित्य कर अध्यापक रूप में है? नागपुरी, हिंदी, दोनों या फिर कोई नहीं। तो निम्न में से क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर सी दोनों से है, सी दोनों से है, नागपुरी हिंदी दोनों से है। डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी नागपुरी के कौन तरह कर भाषा मानते थे? नागपुरी को किस प्रकार की भाषा मानते थे? बीन की भाषा, बांसुरी की भाषा, दोनों या फिर कोई नहीं। तो ये ऑप्शन नंबर सी दोनों की भाषा मानते थे, बीन की भाषा भी और बांसुरी की भाषा भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। उपेंद्र पाल नहन कर कौन व्यंग रचना सबसे अधिक लोकप्रिय आहे? फिर से एक बार क्वेश्चन, उपेंद्र पाल नहन कर कौन व्यंग रचना सबसे अधिक लोकप्रिय, व्यंग का बात हुआ है, कौन व्यंग रचना जो सबसे अधिक लोकप्रिय है? यार थीसिस, करुणा है, साहेब और जी, कोई नहीं। तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यार थीसिस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चंस, I think ये जो पेज है लास्ट पेज होगा, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ad jharkhand classes के द्वारा टोटल नाइन्टी वीडियो से एबव पढ़ाया जा चुका है, तो आप टोटल वीडियो देख लीजिए। If you want to ninety above, अगर आप नाइन्टी एबव चाहते हैं मार्क्स लाना तो आप ज़रूर देखें।
पक्का हम वादा करते हैं आपसे, पूरा वीडियो देख लीजिए, गहन कीजिए, पक्का आएंगे। जो भी MCQ लगता है देखिए, अच्छे से देखिए, ठीक है। अब ये नहीं बोलते सिर्फ मेरा ही, और भी पढ़िए आप लोग, कोई ये नहीं है, लेकिन हाँ ये जो पूरा वीडियो है सिर्फ आपके लिए ही है, ठीक है। 65 नंबर क्वेश्चन चलते हैं। सूचना, सूचना और जनसंपर्क बिहार सरकार में नौकरी करते कौन nagpuri kavi काव्य विकास में योगदान दे है? पीटर शांति नौरंगी, शारदा प्रसाद, क्षितिज कुमार राय या फिर कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा क्षितिज कुमार राय। नागपुरी कर कौन कवि नागपुरी काव्य कर रसखान कहल जाएला? देखिए ये एकदम स्टार मार्क दीजिए, ट्रिपल स्टार, ठीक है। ये क्वेश्चंस आने वाले हैं, इस प्रकार से बनाया गया है। नागपुरी कर कौन कवि के नागपुरी काव्य कर रसखान कहल जाएला? नईमुद्दीन मिर्दाहा, दुर्गानाथ राय या फिर सी दोनों या कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे नईमुद्दीन मिर्दाहा, ठीक है। यानी रसखान जो है नया नया जब पता ही निकलता है बारिश में तो रस निकलता है, इससे हम लोग ट्रिक से याद करेंगे, ठीक है। यानी कौन कवि के प्रयागराज विद्यालय इलाहाबाद हिंदी साहित्य रत्न से सम्मानित कैर है? मतलब प्रयागराज विश्वविद्यालय इलाहाबाद हिंदी साहित्य रत्न से सम्मानित किया गया है। निम्न में से कौन nagpuri kavi है, ये आपको बताना है। तो फर्स्ट नंबर मृत्युंजय नाथ शर्मा, शारदा प्रसाद या फिर मुरारी प्रसाद शर्मा या गौरी नंदन शर्मा, इन चारों में से कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे मृत्युंजय नाथ शर्मा। आपको वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट में कमेंट जरूर करें अगर अच्छा लग रहा हो तो, ठीक है। अगर अंदर से मन कर रहा हो ना तो सिर्फ हाफ मिनट्स, हाफ मिनट्स एकदम निकाल कर कमेंट जरूर करें कि अच्छा लग रहा है। दिल को बहुत खुशी मिलता है। एक कमेंट आता है ना कि सर बहुत अच्छा लगा और पढ़ाइए, ये कीजिए, डेली क्लास लीजिए, बहुत अच्छा लगता है कि कोई तो बोल रहा है। एक के चलते भी हम पढ़ाते हैं, कोई एक, लेकिन आप लोग जितने भी वीडियो देखते हैं सभी करें, ठीक है, अच्छा लगता है। nagpuri kavi जहाँ भी कमियाँ हो और कमी दिखे तो कमी बोलिए, नहीं दिखे तो फिर आपका मन। nagpuri kavi मन्मथ नाथ शर्मा कर जन्म कौन अस-, कौन गांव में है के? कौन मन्मथ, मन्मथ नाथ शर्मा कर जन्म कहाँ हुआ था? nagpuri kavi मन्मथ नाथ शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? हापामुनि, घाघरा गुमला, बिकवा दाग या फिर बिजुलिया रातू। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिकवा दाग कर्रा, यानी कि मन्मथ नाथ शर्मा का जन्म बिकवा दाग कर्रा में हुआ था। nagpuri kavi पांडे दुर्गानाथ राय कर कौन ग्राम से संबंधित आहे? पांडे दुर्गानाथ राय, जो पांडे दुर्गानाथ राय हैं कौन ग्राम से संबंधित है? बीचागढ़, सिमरिया, करकट या फिर सकरा। तो ऑप्शन नंबर 69 का हो जाएगा सकरा।
ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। मांडर यानी सकरा गांव के रहे वाला कौन कवि पुराना काल में बड़ नाम कमाया? हनुमान सिंह, घासी, अनूप राय, प्रमोद कुमार राय। कौन है के? ऑप्शन नंबर सी अनूप राय। ठीक है, अनूप रॉय। ठीक है, चलिए अब मात्र दो क्वेश्चंस बचे हैं। अब फिर से बोल रहे हैं, वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर करें, कमेंट तो ज़रूर करें आप। nagpuri kavi मंजू ज्योत्सना कौन भाषा कर प्राध्यापिका रहे हैं? हिंदी, गुजराती, नागपुरी, कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए है हिंदी कर ये अध्यापिका थी, प्राध्यापिका। ठीक है, नागपुरी भाषा साहित्य कर विकास कौन भारतीय प्रशासनिक अधिकारी कर योगदान देखे मिला है? द्वारकानाथ प्रसाद सिन्हा, डॉक्टर कुमारी वासंती, कृष्णचंद्र टूटू या फिर कोई नहीं। तो ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे द्वारिका प्रसाद सिन्हा। वीडियो कैसा लगा? वीडियो को लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। अगर अच्छा लगे तो कमेंट भी करें। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this class. और हाँ, क्लास को काटने से पहले आपको एक हम सूचना करना दे, देना चाह रहे हैं कि कुछ रीजन से बुक नहीं छपाना पा रहा है, ठीक है, तो अभी उम्मीद कम रखें, वीडियो को देखते रहें। ठीक है, ad Jharkhand classes के द्वारा लोक साहित्य का तीन घंटे एक क्लास है जो कि आप लोग उसमें बहुत प्यार मिला है, अच्छा लगा है कि अब वो फाइव के होने जा रहा है। ठीक है, फाइव के फोर के होने जा रहा है। तो ऐसे ही वीडियो को देखते रहें जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तक यूट्यूब पर कोई भी वीडियो वैसा नहीं बनाया है जो लोक लोक साहित्य का पूरा नोट्स बना दे, short notes बना दे। ठीक है, और short notes तो short notes सही, उसका MCQ भी आया है, उसमें उसको भी आप लोग देख रहे हैं, लाइक कीजिए। और हाँ, बनकेवरा भाग वन का short notes है। ठीक है, पोएम जो है, पोएम किस प्रकार से क्वेश्चंस आएंगे, कैसे आएंगे, वो भी पोएम पढ़ा चुके हैं बनकेवरा भाग वन का। तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें। मेरा जो तीस घंटे का मैराथन क्लास है, पाँच पाँच घंटे का ये सब है, नागपुरी व्याकरण का है पाँच घंटे क्लास, नागपुरी व्याकरण सेट का है पाँच घंटे क्लास। तो ये सभी आप लोग देखें और इन्जॉय करें ad Jharkhand classes को। धन्यवाद।